Hello friends, welcome to my YouTube channel DIGITECH GYAN। तो दोस्तों, जैसा कि सभी स्टूडेंट्स को पता चल ही गया होगा कि जो college और यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं उनको punjab सरकार की ओर से जो Internet Allowance मिलने वाला है टू थाउजेंड रुपीज़ का, तो वो आ, उसके लिए एक लेटर भी जारी कर दिया गया है। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के मन में कुछ डाउट्स हैं, कुछ सवाल हैं, तो उन सभी डाउट्स को क्लियर करने के लिए आज की इस वीडियो को मैं लेके आया हूँ। तो जो लोग मेरे चैनल में पहली बार आए हैं वो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे और भी इसके रिलेटेड कोई नई अपडेट आती है तो वो आप तक पहुँचती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आप इस नोटिफिकेशन में देख सकते हैं, इस news में चेक कर सकते हैं कि Internet Allowance ऑनलाइन क्लास के लिए छात्रों को मिलेगा दो हज़ार रुपये Internet Allowance, सीएम चन्नी ने दी जानकारी। तो आप यहाँ पर जो ऑफिशियल लेटर है वो भी मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगा कि वहाँ पर जो उन्होंने एक अनाउंसमेंट की है कि जो भी college या यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं उन सभी को दो हज़ार रुपये जो Internet Allowance और मिलने वाला है। तो वो क्यों मिलने वाला है, क्योंकि जैसे कि ओमिक्रॉन कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं, तो उन मामलों को देखते हुए काफ़ी सारे college और यूनिवर्सिटीज़ को बंद कर दिया गया है। तो उनकी जो स्टूडेंट की क्लासेस है वो ऑनलाइन क्लासें होंगी। तो ऑनलाइन क्लासेस के लिए उन्होंने स्टूडेंट्स की फैसिलिटीज़ के लिए two thousand rupees internet allowance देने का फैसला किया है। तो ये Internet Allowance किन लोगों को मिलने वाला है, किन स्टूडेंट्स को मिलने वाला है, इसके बारे में मैं अभी आपको क्लैरिफाई कर देता हूँ। तो अभी आप इनकी जो ऑफिशियल लेटर है वहाँ पर भी चेक कर सकते हैं कि जो इनकी लेटर है वहाँ पर इन्होंने साफ स्पष्ट लिखा है कि जो हायर एजुकेशन वाले इंस्टीट्यूट हैं, college हैं, यूनिवर्सिटीज़ हैं, वहाँ पर इन स्टूडेंट्स को जो मोबाइल अलाउंस है, Internet Allowance है, वो मिलेगा ऑनलाइन क्लासेस के लिए, ऑनलाइन स्टडीज़ के लिए। तो यहाँ पर सारी उन्होंने डिटेल्स लिखी है। इसके लिए मैंने एक वीडियो भी अलग से बनाई है कि इसमें कौन-कौन सी डिटेल्स उन्होंने बताई हैं। सबसे पहले जो क्वेश्चन है कि आपको ये फॉर्म कहाँ से मिलेगा, तो यूनिवर्सिटी या college से ये फॉर्म मिल जाता है। तो वहाँ पर कुछ कॉलेजेस ने, यूनिवर्सिटीज़ ने अपने जो फॉर्म्स हैं उनको पहले से फिल कर दिया है, अपने स्कूल college का नाम लिख दिया है, वहाँ पर प्रिंसिपल्स के नाम आ गए हैं वहाँ पे। तो वो अपने college से ही सभी स्टूडेंट्स को अपने अकॉर्डिंग जो परफॉर्मा है वो दे रहे हैं। इसके अलावा अगर वहाँ पर आपको नहीं मिलता है तो मैं अपनी डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दूँगा, तो वहाँ पर जाकर आप गूगल ड्राइव से भी जाकर वो एप्ली फॉर्म को, जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो दूसरी बात करते हैं कि आपने जो ये एप्लीकेशन फॉर्म भर के देना है, इसके साथ कौन-कौन से प्रूफ देने हैं आपने। तो यहाँ पर एक बार मैं एप्लीकेशन फॉर्म को बता दूं कि यहाँ पर आपने कौन-कौन सी इन्फॉर्मेशन फिल करनी है। स्टूडेंट नेम है, father name, mother name, class, course, date of birth, mobile number, email ID, mobile number of parents का देना है आपने, अपना एड्रेस देना है यहाँ पे, Punjab residence yes no fill करना है, college का नाम बनना है, उसके सारी डिटेल्स बननी है, अपने बैंक की डिटेल्स फिल करनी है और लास्ट में सिग्नेचर करके आपने ये जो फॉर्म है अपने college के प्रिंसिपल्स या अपने college के जो भी ऑफिस होगा वहाँ पर आपने इसको सबमिट कर देना है। तो अभी हम बात करते हैं कि यहाँ पर आपके कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं। तो सबसे पहले बात करता हूँ कि यहाँ पर आपने जैसे एप्लीकेशन फॉर्म में भी लिखा हुआ है आधार कार्ड नंबर, तो आपने सबसे पहले अपना एक आधार कार्ड की कॉपी देनी है। दूसरा, आपने वहाँ पर बर्थ प्रूफ के लिए आपने अपना बर्थ सर्टिफिकेट की कॉपी देनी है।
आपने मैट्रिक पास की, टेंथ पास की सर्टिफिकेट की कॉपी आपने सबमिट करवानी है। इसके अलावा आपने जैसे यहाँ पर फॉर्म में फिल करना है, अपने बैंक अकाउंट की डिटेल को फिल करना है। इसके साथ आपने अपने बैंक अकाउंट की पासबुक की फ़ोटो कॉपी को भी सबमिट करवाना है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है। इसके साथ ही अपने punjab का रेजिडेंस सर्टिफिकेट आपके पास है तो वो भी आप सबमिट करवा सकते हैं। इसके अलावा कोई अलग से कोई डॉक्यूमेंट्स किसी college या यूनिवर्सिटी से मांग लिए जाते हैं तो वो वहाँ पर जाकर ही आपको पता चलेगा कि जैसे कोई कोविड सर्टिफिकेट कोई मांग लेते हैं या फिर कोई आपके पास आइडेंटिटी कार्ड का कोई प्रूफ है तो वो आपका college का कोई बना होगा तो वो आपसे मांग लेते हैं। तो वो वहाँ पर जाके ही आपको उनकी इंस्ट्रक्शंस पता चलेंगी कि उनके द्वारा कौन कौन सी आपको डिमांड की गई है। तो फ़िलहाल आपने कुछ जो ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स अटैच करने हैं वो आधार कार्ड की कॉपी है, बर्थ सर्टिफिकेट की कॉपी है, टेंथ पास सर्टिफिकेट की कॉपी है और बैंक अकाउंट की कॉपी है और रेजिडेंस सर्टिफिकेट की कॉपी है। ये इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है जो आपने सबमिट करने हैं साथ में। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कि इसमें जो एलिजिबिलिटी वो क्या रहेगी। तो एलिजिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पर जो लेटर है वो यहाँ पर लास्ट में इन्होंने लिखा हुआ है कि जो स्टूडेंट इसमें अप्लाई करेंगे college के या यूनिवर्सिटी के जो भी स्टडी कर रहे हैं तो उनकी जो एज है वो एक जनवरी 2022 को 18 साल से ऊपर होनी चाहिए, 18 साल से कम नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा ये जो बेनिफिट्स मिलने वाला है मोबाइल अलाउंस का, ये उन सभी स्टूडेंट्स को मिलेगा जो punjab के रेजिडेंट्स के, जो punjab के रहने वाले हैं, आउट ऑफ स्टेट जो punjab के हैं उनको ये बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो ये कुछ एलिजिबिलिटीज़ हैं जो आपको यहाँ पर देखनी पड़ेंगी कि क्या क्या आपने करना पड़ेगा। इसके अलावा और भी कई इंस्ट्रक्शंस जो होंगी वो आपको अपने college से मिल जाएंगी। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं कि ये जो आप सारा परफॉर्मा फिल करके अपना दो हज़ार मोबाइल अलाउंस, Internet Allowance के लिए फिल करके अपने college में जमा करवाएंगे तो आपको कब तक ये अलाउंस जो मिलने वाला है। तो ये मैं बता दूं कि सभी college जो हैं, जो यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट हैं, वो उन्होंने सभी स्टूडेंट से फॉर्म लेने शुरू कर दिए हैं और सभी फॉर्म्स या जो भी वो कलेक्शन करेंगे स्टूडेंट्स के क्राइटेरिया को, तो वो सबसे पहले चेक करेंगे उन सभी डिटेल्स को। उसके बाद वो एक डीडी बनाकर या सारी डिटेल्स बनाकर वो हायर अथॉरिटी को भेजेंगे और हायर अथॉरिटी जो है वो एक ड्राफ्ट के द्वारा जो भी अपने अकाउंट्स दिए हुए दिए गए होंगे या अटैच किए होंगे, वहाँ पर आपके जो अकाउंट्स में डायरेक्ट जो पैसे हैं वो आपके ट्रांसफ़र हो जाएंगे Internet Allowance के। तो इसमें थोड़ा प्रोसेस लगेगा क्योंकि अभी सारे कैंडिडेट, सारे स्टूडेंट्स जो अप्लाई कर रहे हैं, जैसे ही वो अप्लाई करेंगे तो उनकी इन्फॉर्मेशन जो है वो हायर अथॉरिटी को जाएगी, तभी सभी का एक डी बनेगा, तो एक इकट्ठे डी जो खजाना में जमा हो जाएगा, तो वहाँ से आपके सभी जो अकाउंट्स होंगे वहाँ पर डायरेक्ट पैसे आ जाएंगे। तो स्टूडेंट्स ये थी मेरी आज की जानकारी, जिसका कुछ डाउट्स थे उनके मन में, हमें फॉर्म कहाँ से मिलेगा, कैसे मिलेगा। और एक और डाउट है सभी स्टूडेंट्स के मन में कि ये कौन-कौन अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें मैं बता दूं कि जो गवर्नमेंट college हैं, गवर्नमेंट college के अलावा जो प्राइवेट college हैं, एडेड college हैं, यूनिवर्सिटीज हैं, यूनिवर्सिटीज़ के आगे जो कैंपस होते हैं वहाँ पर जो भी स्टूडेंट स्टडी कर रहे हैं वो सभी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, सभी स्टूडेंट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं।
तो स्टूडेंट्स मिलते हैं हमारे किसी नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इसी तरह की कोई और भी नई अपडेट आती है तो वो आप तक पहुंचती रहेगी। तो मिलते हैं हमारे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।